अमेठी में आईएस के पिता के दबंगई के CCTV फोटेज आया सामने कोट में विचाराधीन जमीन पर दबंगई से तोड़ फोड़ करते दिखा आईएस का पिता अमेठी से यह तस्वीर सामने आई है जहां बेटा आईएस बनकर लोगों को न्याय दे रहा तो वही ऐसे पुत्र का पिता छेतर में लोगों का चैनों सुकून छीन रहा दबंगई का ये वीडियो जिले के जामुताना छेतर के अंतरगत कटारी गाओं का गए जो की सोशल मीडिया पर जमकर वाइरल हो रहा है कर आईएस के पिता ने अपनी प्रतिष्ठा बना ली कई बार जबरदस्ती सीड़ी को तोड़ने का प्रयास भी किया लेकिन जगदीश ने कोट की शरण ली मामला कोट महुँच जाने के बाद भी 30 नवंबर को करीब दो दरजन लोगों को साथ लेकर आईएस का पिता जबरदस्ती सीड़ी तोड़ने पहुँच गया और पीड़ित पक्ष को जब यह जानकारी हुई तब उन्होंने जामोधाना के सीउजी नमबर पर फोन करके अपनी समस्या से प्रभारी निरिक्षक को अवगत कराया लेकिन प्रभारी निरिक्षक संजर कुमार ने कहा कि आप 112 को डायल करके बता दीजे पीड़ित ने 112 को बाखी लोग वहां से भाग निकले लेकिन सीड़ी तोड़ते हुए उनका सीजी टीवी फोटेज सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा गया जो सारी हकीकत बया कर रहा गया यही नहीं इसके पहले भी कौशल विरादरी के दो तीन लोगों को बुरी तरह से बेज़त किया यहां तक की जेल की हवा तक खिला दी क्योंकि आगे इसके पितागे इस कारण इनके खिलाफ प्रशासने का दिकारी कोई का दिवाई नहीं करना चाहते वही पिड़ित ने अमेठी प्रशासन से न्याय के गुहार लगाई है देखिए शौरी नियूज अंडिया की है रिपो है उन्होंने जबरन अपनी मेरी सीड़ी को वह और एक स्रण कुमार जो कि अपने को एड़ोकेट कहते हैं उन्होंने जो है मेरी सीड़ी को तोड़ डाला है और जब हम हमें पता चला तो हम 112 नंबर को फोन किये 112 नंबर जब वहां पहुंची तो उसको देखके ये लोग भ पूरतिया सक्षम हूं मेरा कोई कुछ विगाड़ नहीं सकता है जब तक हम आपको पूरी पूरी तरीके से नश्ट नहीं कर देंगे तब तक हम चुप बैठेंगे नहीं मैं जब इसकी फाइयार जामु थाने पुलिस में की तो उन्होंने कहा कि चुकि ये हाई फोर्फाइल मामला है इसलिए आप आगे जाईए हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं जब सेड़ी तोड़ने का विडियो वानल हो रहा है उसमें पुलिस के उपर आरूप है कि उसमें कोई कारवाई नहीं की ये क्या है वांगा ये ग्राम कटारी का मांगला है जो थाना जामु कर प्रगताता है एक रहें के तोड़ने की सिकायता जमारे सामने आई हुए जग